आज से मैं जुजुत्सु काइसन का सेकंड सीजन एक्सप्लेन कर रहा हूँ और इस सीजन में सारोटो गोजो और गेटो भी स्टूडेंट और यहाँ से ही गेटो के विलन बनने की शुरुआत होती है और इसी सीजन में गोजो को कोई मार देता है। क्या गोजो सही में मारा जाता है और कौन मारता है उसके लिए आपको वेट करना होगा। तो एनिमे की शुरुआत गेटो से होती है। वो बोलता है समर डेज मेरे लिए बिजी थे और आजकल बहुत से कर्स स्पिरिट बाहर आ रहे हैं। और गेटो एक सुनसान गली में जाता है जहाँ एक कर्स एक आदमी को खा रही थी जिसको कि गेटो एलिमिनेट कर देता है और उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। गेटो की कर्स टेक्निक का नाम कर्स स्पिरिट मैनिपुलेशन है। इसमें वो कर्स को एब्जॉर्ब कर लेता है और बाद में उनको यूज कर सकता था। और गेटो ग्रेड वन सॉर्सर है, मतलब गोजो के बराबर का ही है। गेटो बोलता है किसी को नहीं पता कि कर्स का टेस्ट कैसा होता है, ये बहुत गंदा होता है। जो अभी हुआ वो कुछ नया नहीं था। जब मैंने ये पहली बार देखा था मैंने सोच लिया था कि मैं जुजुत्सु सॉर्सर बनूंगा और ह्यूमन को बचाऊंगा और तब से मैं अपने आप को यही बोल रहा हूँ। फिर सीन एक फैमिली पे आता है, वो बहुत अमीर थे और उनकी बारबेक्यू की बहुत सी ब्रांचेस थी और ये घर उन्हीं के ओनर का था, लेकिन एक महामारी की वजह से उसको बिजनेस में लॉस होने के कारण वो कर्जे में आ गया और अपने पूरे फैमिली के साथ सुसाइड कर लिया और अब वो हाउस एक हॉन्टेड हाउस हो गया है। और इंटरनेट के आ जाने की वजह से ये स्पॉट फेमस हो गया और अब यहाँ हाई स्कूल और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट आते हैं और अपनी बहादुरी बताते हैं, ले-, लेकिन उस घर से कोई बाहर नहीं आता। और इसलिए जुजुत्सु काइसन ने हमें मतलब ऊटा ही में और मिये को वहाँ इन्वेस्टिगेट करने भेजा और ये सब बातें वो दोनों ही कर रही थी। फिर वो दोनों उस घर के पास आते हैं। ऊटे में वहाँ कर्टन लगा रही थी, मतलब बैरियर, जिससे कोई भी अंदर नहीं देख सकता था वहाँ क्या हो रहा है। ये नॉर्मल ह्यूमन की सेफ्टी के लिए होता है, लेकिन मी बोलती है यहाँ कोई कर्स नहीं है, कर्स अंदर मिल सकता है तो कर्टन लगाने की जरूरत नहीं है। फिर वो दोनों डोर से अंदर चले जाते हैं और अंदर बहुत सारा कूड़ा कचड़ा था। फिर मैं वो ऊटे ही में से बोलती है हमें अलग होके कर्स को सर्च करना चाहिए, वो जल्दी मिल जाएगा। मैं फर्स्ट फ्लोर चेक करती हूँ, तुम सेकंड फ्लोर चेक करो। फिर ऊटे ही में अपने फ्लोर के एक एक रूम चेक की, उसको कुछ नहीं मिलता। फिर वो एक और रूम में जाती है और बेड के नीचे देख उसको वहाँ चूहे मिलते हैं जिनसे वो डर के बाहर आ जाता है। अभी उसके ऊपर किसी का हाथ आता है और वो डर जाती है और वो किसी और का हाथ नहीं, मिये का हाथ है। मैं मी से बोलती है तुमने फर्स्ट फ्लोर चेक कर लिया? मी बोलती है यही फर्स्ट फ्लोर है, तुम ये पैकेट देख रही हो चिप्स और कैंडी बॉक्स और ये बैग, मैं यहाँ से तीन बार जा चुकी हूँ और मैं इतने यकीन से इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैंने इस बॉल पे मार्क किया था। मैं सिंपल वर्ड में बताता हूँ कि यह क्या हुआ है। ऊटे ही में और ये एक लूप में फंसे हैं और ये एक बैरियर मैजिक है जो कर्स ने लगाया है और जो कि बहुत वीक है। और मी बोलती है ऐसा यहाँ आने वाले हर विक्टिम के साथ भी होता है और कर्स उनको मार के खा जाता है, लेकिन हम जुजुत्सु सॉर्सर हैं, हमें बैरियर ब्रेक कर सकते। और मी ऊटे ही में से बोलती है तुम बैरियर कैसे ब्रेक कर सकती हो? फिर वो बोलती है ये कॉरिडोर एक लूप में है। फिर वो पैकेट से एक सर्कल बनाती है और बोलती है कुछ इस प्रकार, मान लो हमने एक पॉइंट मार्क किया और वापस वहां आए, हर बार यहाँ आने का टाइम और रैंडम होता है। इसका मतलब ये है कि बैरियर फिक्स नहीं है और एक लाइन में है कुछ कुछ ट्रेन के डब्बों के साथ, और अगर हम फुल स्पीड से कॉरिडोर के एक साइड में भागते हैं तो हम बैरियर ब्रेक कर सकते हैं। मी बोलती मैं तुमको नाइन्टी परसेंट मार्क्स देती हूँ। ऊटे ही में बोलती क्या तुम मेरे टीचर हो जो ऐसा बोल रही हो? मी बोलती है बैरियर को ब्रेक करने के लिए हमें लेफ्ट और राइट एक साथ एक स्पीड में जाना होगा। फिर वो दोनों ऐसा ही करते हैं।
जब उटेहिमे भाग रही थी तो उसके पीछे के कॉरिडोर टूट रहे थे, फिर वो बाहर आ जाती है और पूरा हाउस डिस्ट्रॉय हो जाता है और उटेहिमे मलबे में से बाहर आती है। तभी वहाँ हम सबके फेवरेट मास्टर गोजो आते हैं। वो उटेहिमे और मी को बचाने आए थे और वो उटेहिमे से बोलते हैं तुम रो रही हो क्या? इस बात से मी गुस्सा होती है, लेकिन तभी उसके पीछे उस हाउस का कर्स आता है, लेकिन गैटो के कर्स ने उसको आधा खा लिया था और गैटो अपने कर्स से बोलता है इसको मैं एब्जॉर्ब करूंगा तो इसको पूरा मत खाओ। और गोजो से बोलता है तुमको वीक को परेशान नहीं करना चाहिए। गोजो बोलता है स्ट्रॉन्ग को कौन परेशान करता है। तभी वहाँ सोको आती है, वही डॉक्टर जब यूजी मर गया था तब उसके पास गया था। सोको को देख के उटेहिमे खुश हो जाती है और उसके पास जाती है और बोलती है तुम गैटो और गोजो के जैसे नहीं हो और उनके जैसे बनना भी मत। फिर गोजो बताता है तुम दोनों दो दिन से वहाँ अंदर थे। मी और उटेहिमे ये सुन के हैरान थी। मी बोलती है इसके लिए मैं को ज़्यादा पैसे लेने वाली हूँ और उन तीनों से पूछती है तुम्हारा सुपरवाइजर कहाँ है और तुमने कर्टेन लगाया था ना यहाँ जब तुम आए थे। ये सुन के वो तीनों फ्रीज हो जाते हैं। फिर न्यूज़ में बता रहे थे कि उस हाउस में एक्सप्लोजन हुआ था। फिर सीन गैटो गोजो सोको पे आता है। उनके टीचर प्रेजेंट टाइम के प्रिंसिपल हैं, लेकिन अभी वो टीचर है जिनका नाम यागा है और वो उन तीनों से बोलते हैं कुछ लोग बहुत बड़े हो गए हैं, वो स्ट्रांग है तो वो अपने सुपरवाइजर को अपने साथ नहीं लेके जा और कर्टेन लगाना भी भूल जाते हैं और उन तीनों से पूछते हैं कि कर्टेन लगाना कौन भूल गया था। फिर गैटो और सोको गोजो का नाम लेते हैं जिससे उसके टीचर गोजो को मारते हैं। तो सीन गोजो पे आता है, वो बास्केटबॉल खेल रहा था और बोलता है कि वैसे भी नॉर्मल लोग कर्स और कर्स टेक्निक नहीं देख सकते हैं तो कर्टेन लगाना इंपॉर्टेंट नहीं है। गैटो बोलता है लेकिन कर्टेन एक सेफ्टी मेजर के लिए है। गोजो बोलता है कर्स ह्यूमन से ही आते हैं, अगर हम ह्यूमन के हार्ट में पीस मतलब शांति ले आएंगे तो कर्स बनेंगे ही नहीं। और गोजो बोलता है लेकिन मैं वीक पीपल से थक गया हूँ। गैटो बोलता है जुजुत्सु इसलिए बना है ताकि वो नॉर्मल ह्यूमन मतलब नॉन जुजुत्सु को प्रोटेक्ट कर सकें। गोजो बोलता है ऐसा तुमको लगता है मुझको नहीं। इसमें वो दोनों लड़ लेते हैं। गैटो अपने कर्स निकालता है और गोजो से बोलता है इस मामले को हम बाहर सॉल्व करते हैं। गोजो इसके लिए मना कर देता है। ये देख के सोको वहां से भाग जाती है और तभी वहां उनके टीचर यागा आते हैं। उनको देख के वो दोनों एक्सरसाइज करने का नाटक करने लगते हैं और यागा बताते हैं कि मैं तुमको एक स्पेशल मिशन दे रहा हूँ। तो मैं शॉर्ट में बता देता हूँ यहाँ क्या हो रहा है। तो जुजुत्सु काइसन में एक मास्टर टेंजिन नाम का एक आदमी है जो कि अमर है लेकिन बुढ़ा हो सकता है और हर 500 साल में उनको अपनी बॉडी किसी के साथ मर्ज करनी होती है, जिससे उनकी टेक्निक जो कि पूरा जुजुत्सु हाई के बैरियर बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है वो भी चेंज हो जाती है। अगर वो ऐसे नहीं करेंगे तो ह्यूमन से ऊपर के बीइंग बन जाएंगे, जिससे वो ह्यूमैनिटी के लिए ही खतरा बन सकते हैं। तो टीचर यागा बताते हैं मास्टर टेंजिन इस बार जिसके साथ मर्ज होने वाले हैं वो एक लड़की है और मर्ज होने के लिए सिर्फ दो दिन बचे हैं और ये लोग उस लड़की को स्टार प्लाज्मा वेसल बोलते हैं। लेकिन उस लड़की की लोकेशन डिस्क्लोज हो गई है और उसके पीछे दो ग्रुप लगे हैं। एक का नाम क्यू है जो कि कर्स यूजर का ग्रुप है जो चाहता है मास्टर टेंजिन किसी के साथ मर्ज नहीं और सब जगह तबाही आ जाए। और सेकंड ग्रुप का नाम है टाइम वेसल एसोसिएशन जो कि मास्टर टेंजिन को भगवान मानती है और उनकी पूजा करती है। उनको लगता है मास्टर टेंजिन मर्ज होने की वजह से इम्प्योर होते जा रहे हैं और इसमें कोई कर्स यूजर नहीं है, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है सब। तुम दोनों का काम उस लड़की को जल्द से मास्टर टेंजिन के पास लाना है। फिर वो दोनों उस लड़की को लेने जाते हैं। गैटो उसके रूम में जा रहा था और गोजो नीचे से नजर रखे हुए था और एक दूसरे से फोन में बात कर रहे थे। गोजो गैटो से बोलता है, हमें इतना सतर्क रहने की क्या जरूरत, हम तो सबसे स्ट्रांग हैं जुजुत्सु काइसन में। गैटो बोलता है, तुम ज़्यादा मत उड़ो और अपने सीनियर की रिस्पेक्ट किया करो, वैसे भी हम मास्टर टेंजन से कुछ दिनों में मिलने वाले हैं। वो लोग बात ही कर रहे थे कि गैटो उस लड़की के रूम में आ जाता है, वो डोरबेल बजाता है, अंदर से लड़की बोलती है मैं आ रही हूँ, तभी वहाँ ब्लास्ट हो जाता है और गैटो अपनी कर्ज की वजह से ब्लास्ट से बच जाता है। लेकिन वो लड़की बिल्डिंग से नीचे गिर रही थी, लेकिन गैटो अपनी फ्लाइंग कर्ज से उसको बचा लेता है। वो ब्लास्ट क्यू ग्रुप के कोकुन ने कराया और गैटो से उस लड़की को मांग रहा था। गैटो बोलता है मेरे को कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, तुम क्या बोल रहे हो। और गोजो के ऊपर भी क्यू ग्रुप की बायन नाम की लड़की ने अटैक कर दिया था चाकू से, जिससे गोजो अपनी इन्फिनिटी टेक्निक से बच जाता है। बेयर बोलती है तुम तो वही हो फेमस बंदे हो ना गोजो, मैंने तुम्हारा नाम सुना है और मैं देखती हूँ तुम कितने स्ट्रांग हो। गोजो बोलता है पहले एक रूल सेट कर लेते हैं, अगर तुम रोके अपनी जिंदगी की भीख मांगोगे तो मैं तुम्हें जाने दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन की वजह से मेरे सीनियर मुझे बातें सुनाएं। और इन सबसे दूर टाइम वेसल एसोसिएशन का एक आदमी किसी से बोलता है कि हम जुजुत्सु वालों से फाइट नहीं कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास पैसे बहुत हैं। जैनिन क्या तुम उस लड़की को मारने जा रहे हो? वो आदमी बोलता है मेरा नाम फुसीगुरो है और तुम उस लड़की को मेरे ऊपर छोड़ दो। और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म होता है और ये आदमी फुसुगुरो का फादर है।